तो हाय फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके ही अपने चैनल Technology ki duniya with KK में। दोस्तों मैं हूं KK और आज हम बात करने वाले हैं कस्टम thumbnail बनाने के बारे में। दोस्तों thumbnail एक, अ, वीडियो के लिए क्लिक थ्रू रेट को सिग्निफिकेंटली बढ़ाने के लिए यूज़ किया जाता है और हम इसके इम्पोर्टेंस को इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा तो आप समझ पाएंगे thumbnail की क्या-क्या, अ, मतलब विशेषताएं होनी चाहिए और इसके साथ ही thumbnail क्या रोल प्ले करता है वीडियो के लिए। तो चलिए thumbnail बनाने की इस कला को हम सीखते हैं, शुरू करते हैं। तो सबसे पहले समझिए कि एक अच्छा thumbnail क्या होता है। एक क्लियर, एंगेजिंग और रेलिवेंट होना चाहिए, ये चीज़ आप ध्यान रखें। देखिए अट्रैक्टिव भी होना चाहिए। व्यूअर आपकी वीडियो को ओपन करेगा तो ऐसा thumbnail होना चाहिए जो लोगों को क्लिक करने के लिए, अ, इनवाइट करे, मतलब लोग उस चीज़ को देखना चाहे, इस तरह का thumbnail आपका होना चाहिए। ये चीज़ आप ज़रूर ध्यान रखें। सबसे पहला स्टेप है सही इमेज को चुनना, यानी कि आप जो thumbnail में फ़ोटो यूज़ करते हैं बहुत सोच समझ के करना चाहिए। वीडियो बनाने के बाद में सबसे ज़्यादा अगर मेहनत है किसी चीज़ में तो वो thumbnail बनाने में है। इसमें कई बार हम अलग-अलग एक्सपेरिमेंट भी करने पड़ते हैं। तो आइडियली ये इमेज आपके कंटेंट से रिलेटेड होना चाहिए। यूँ नहीं कि आपने कंटेंट कुछ डाल रखा है, अ, फोटो कुछ और डाल रखा है, ये भी नहीं चलेगा। अगर आपके वीडियो में कोई ऐसा मोमेंट है जहाँ पे आप एक्सप्रेशन दे रहे हो अलग तरह के या कुछ ऐसी चीज़ बताना चाहते हो, उस चीज़ को आप ऐसे रेड राउंड से या इंडिकेशन से इस तरह से भी आप बता सकते हैं उसके अंदर, तो उसे अट्रैक्टिव बनाता है। और एक पोज शूट कर सकते हो अपने लिए और उसके अंदर भी आप अपने अलग-अलग पोज, अलग-अलग एक्सप्रेशन में अपने फोटोज़ लगा सकते हो, या कोई भी ऐसी चीज़ जो रिलेवेंट हो वो आप अपने thumbnail के अंदर यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टेप है thumbnail में टेक्स्ट को जोड़ना। टेक्स्ट बहुत ही बड़ा रोल, इंपॉर्टेंट, अ, इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है, क्योंकि एक कॉन्ट्रेक्स्ट जल्दी प्रोवाइड करता है। लेकिन याद रखिए कम से कम आपके thumbnail में टेक्स्ट होना चाहिए। मतलब आपको एक इशारा देना है thumbnail के अंदर, यूँ नहीं कि भर भर के टेक्स्ट भर दिया आपने उसके ऊपर thumbnail पे सारी कहानी राम कथा उस पर लिख दी, ऐसा नहीं करना है। ज़्यादा टेक्स्ट डालने से आपका जो thumbnail है उसका अट्रैक्शन खराब हो जाता है। सो बोल्ड और लार्ज फॉन्ट का यूज़ करें और इजीली पढ़ सकें इस तरह के फॉन्ट का साइज रखें। खास करके मोबाइल डिवाइस के लिए आपको इस बात का ध्यान रखना है। Thumbnail बनाने के लिए बहुत सारी एप्लीकेशन यूज़ होती है, खास करके मैं यूज़ करता हूँ पिक्सल लैब और कैनवा, दो तरह की एप्लीकेशन यूज़ करता हूँ। तो कैनवा ज़्यादा इजी है, पिक्सल लैब में आपको सोच समझ के बहुत सारा काम करना पड़ता है और उसमें एडिटिंग भी आपको सीखनी पड़ती है।
अब है कलर कॉन्ट्रास्ट भी बहुत महत्वपूर्ण है। आपके thumbnail के अंदर जो अट्रैक्शन लाने के लिए कलर कॉन्ट्रास्ट बहुत ज़रूरी है। अलग अलग तरह के कलर यूज़ कर सकते हो, किसी को हाईलाइट कर सकते हो, किसी के अंदर बॉर्डर दे सकते हो वाइट, ताकि आपका जो टेक्स्ट बैकग्राउंड है वो इमेज के अगेंस्ट अगेंस्ट जो स्टैंड आउट है वो उसका वहाँ पे दिखे कि यहाँ पे ये टेक्स्ट लिखा हुआ है। यूँ नहीं कि कलर बैकग्राउंड कलर अलग है और उसके साथ में उसी कलर का आपने फॉन्ट लगा दिया है, दिख ही नहीं रहा है, ढंग से दिख नहीं रहा है। फॉन्ट में आपको अलग अलग वेरिएशन रखने चाहिए। आपको इंश्योर करना होगा कि कलर आई कैची हो, यानी कि ऐसे कलर यूज़ करें, नीला, पीला, ब्लैक, इस तरह के कलर जो है, जो डार्क कलर है वो भी यूज़ कर सकते हैं। अलग अलग कलर का सामंजस्य बिठा के आप जो thumbnail है उसको बहुत ही अट्रैक्टिव बना सकते हैं, इस बात का आप ध्यान रखें। एक और टिप है आपके लिए, वो है इमोशंस का यूज़ करना। फेस का इमोशन, स्ट्रॉन्ग इमोशनल एक्सप्रेशन ज़्यादा जो ऑडियंस है उसको अट्रैक्ट करता है। अगर आपके thumbnail में एक फेस है और फेस में जो स्ट्रॉन्ग इमोशन जो शो हो रहा है, जैसे बहुत खुश नज़र आ रहे हैं या कुछ सरप्राइज लग रहे हैं, बहुत गुस्सा हो रहे हैं, इस तरह के एक्सप्रेशन जो होते हैं वो लोग इसे ज़्यादा क्लिक करते हैं। ये चीज़ आप ज़रूर ध्यान रखें और उसके क्लिक के चांस भी ज़्यादा रहते हैं। thumbnail बनाने के लिए पिक्सल लैब कैनवा जैसी एप्लीकेशन आप यूज़ करें और रिलेटेड टेम्पलेट आपको बहुत सारे मिल जाएंगे। ये मैं पहले भी बता चुका हूँ आपको। लास्टली डिफरेंट thumbnail, थंबनेल्स के साथ में आप टेस्ट करें, अलग-अलग thumbnail लगाएं। कभी कोई नहीं चल रहा है thumbnail तो आप चेंज कर सकते हैं कि अलग-अलग thumbnail से आपके वीडियो पर क्या असर पड़ता है। YouTube आपको वीडियो अपलोड करने के बाद भी thumbnail चेंज करने की सुविधा देता ही है, ये आपको पता होना चाहिए। आप एक्सपेरिमेंट करें और देखें कि कौन सा thumbnail बेटर परफॉर्म कर रहा है। सो, हम आगे बढ़ते हैं और कुछ essential tips for creating effective and engaging thumbnail. तो अच्छे thumbnail आपको वीडियो को ज़्यादा विजिबल बनाते हैं और आपके चैनल की ग्रोथ में हेल्प करते हैं। सो नेक्स्ट टाइम हम एक नए वीडियो के साथ में आपके सामने हाजिर होने वाले हैं। सो बनाते रहिए, इम्प्रूवमेंट करते रहिए और लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Bye bye and create amazing thumbnails. So.